तुलसी को उखाड़ते समय जो साथ में मिट्टी लगी रह जाती है उस मृतिका की महिमा बता रहे हैं। मूल मृतिका महिमा भारी, कोटि तीर्थ सम पावनकारी। और तुलसी काष्ठ धरे जे भूषण, हरि प्रिय होए रहे नहीं दूषण। जो तुलसी काष्ठ के आभूषण, मोतियों की माला आभूषण बना के पहनता, जैसे मैंने ब्रेसलेट इधर भी है तुलसी का पहन रखा है, तो कहा कि तुलसी काष्ठ धरे जय भूषण, हरि प्रिय होए रहे नहीं दूषण। भगवान को बहुत प्रिय है, उसमें कोई अवगुण नहीं रहते। तुलसी कंठी धारे जोई, हरि को दास कहावे सोई। भगवान कहते हैं जो तुलसी कंठी धारण करता है उसी को मैं अपना दास मानने लग जाता हूँ। नाम जपे ले तुलसी माला, हरि संतुष्ट होए ते ही काला। और जो नाम जब तुलसी की माला से करते हैं, लोग काउंटर से करते हैं, करमाला भी करते हैं, ठीक है, सब न करने से तो अच्छा है, लेकिन सबसे अधिक महिमा तुलसी की माला से यदि भजन करेंगे, सबसे अधिक महिमा। नाम जपे ले तुलसी माला, हरि संतुष्ट होए ते ही काला। और दल मिश्रित जल सो स्नाना, सर्वतीर्थ यज फल परमाना। दल मिश्रित जल सो स्नाना, जब आप स्नान कराओ ठाकुर जी को चाहे स्वयं करो, तो जल से आप जल में तुलसी दल डाल दो, उससे स्नान करो। तो कहा कि जल मिश्रित दल मिश्रित जल सो स्नाना, सर्वतीर्थ यज फल प्रमाणा। ये प्रमाण शास्त्र का समस्त तीर्थों का फल, समस्त यज्ञों का फल तुलसी दल मिश्रित स्नान से जल से हो जाता है। और हरि अर्पित तुलसी दल खाए, चंद्रायण सो बड़ फल पावे। भगवान को अर्पण करके तुलसी को जो ग्रहण करते हैं, चंद्रायण व्रत के समान उसको फल प्राप्त होता है, बल्कि उससे भी अधिक, चंद्रायण सो बड़ फल पावे, उससे भी अधिक फल प्राप्त होता है। तुलसी दल भक्षण अग्नाशय, शुद्धिकरण करी पुण्य प्रकाशे। तुलसी दल जो भक्षण करता है उसके तन का भी शुद्धिकरण होता है, साथ में मन का भी, और एक नया पुण्य प्राप्त होता है। अंतिम जाके मुख तुलसी दल, पाप मुक्ति पावे ते ही बल। जिसके मुख में अंतिम समय तुलसी दल होता है उसके अनेक पापों का शमन होने लगता है। तुलसी कृपा से यदि या तो भगवत धाम में जाएगा, यदि मन इधर उधर भटक गया तब भी उसका मानव जन्म होगा, भगत के घर जन्म होगा, यदि मृत्यु के समय तुलसी दल मुख में है। जिमी प्रलयानल सब कुछ जारे, तिमी तुलसी जारे अग सारे। जैसे प्रलय की अग्नि सब कुछ समाप्त कर देती है, इसी प्रकार तुलसी की नवदा भक्ति हमारे तन मन के सारे पापों को समाप्त कर देती है। सर्वोषधि रस तुलसी माही, देह मानसिक रोग नशाही। जितने भी औषधि हैं सबसे अधिक औषधीय गुण तुलसी जी में है, देह के साथ साथ मन के रोगों का भी शमन करने वाला है। तो तुलसी भूषित रक्षक जापक लखे ना यम तुलसी आराधक। जो तुलसी के आभूषण अपने शरीर पर धारण करता है और तुलसी का रक्षण करता है, मतलब बाढ़ लगाता है कोई चर ना जाए तुलसी को, और जापक अर्थात तुलसी का नाम कीर्तन करता है या तुलसी की माला जपता है, लखे ना यम तुलसी आराधक, जो तुलसी जी की आराधना करता है वो कभी यमदूतों को देख नहीं सकता, अर्थात यमदूत उनके सामने नहीं आ सकते। कैसे तुलसी दल लें तो कहा कि बिना शस्त्र नाखून लगाए करिय चयन दल आज्ञा पाए। पहले तुलसी जी से आज्ञा लो, हम आपका चयन करना चाहते हैं ठाकुर जी की सेवा के लिए या औषधि के लिए। तो कैसे चयन करना है? तो बिना शस्त्र नाखून लगाए, किसी शस्त्र का प्रहार नहीं करना, चाकू से नहीं काटना, ना ही नाखून से, बल्कि ऐसे करके उसको तोड़ लीजिए। नाखून लगाना दोष है, शस्त्र लगाना तुलसी को दोष है, और आज्ञा बिना आज्ञा के तोड़ना भी दोष, तुलसी से आज्ञा लेकर तब तोड़े। और कब कब नहीं तुलसी लेनी चाहिए तो पूर्णिमा पूर्ण अमा द्वादशी राति दिन मदि संध्या ले ही न पाती, रवि संक्रम अशोच बिन नहाए ले ही न दल तन तेल लगाए। कब कब तुलसी दल नहीं उतारना चाहिए तो पूर्णिमा, अमावस, द्वादशी रात्रि, ठीक दोपहर के समय, संध्या के समय, और रवि संक्रांति, और घर में अशोच हो तब बिना स्नान के नहीं, यदि स्नान के बाद तेल लगा लिया तब भी नहीं तोड़नी चाहिए। तो इन सब दिनों नहीं तोड़नी चाहिए। तुलसी औषधीय गुणकारी दिवस निषेध न पत्र उतारी। औषधि के लिए इन दिनों पत्र नहीं लेना चाहिए तुलसी का, जो मैंने बताया कौन कौन सा, पूर्णिमा, अमावस, द्वादशी, रात, दोपहर, संध्या, रवि संक्रांति, बिना स्नान किए और स्नान के बाद यदि तेल लगा लिया तब भी नहीं, इन स्थितियों में तुलसी दल नहीं लेना चाहिए। लेकिन पूनम, रवि संक्रांति, अमावस वैष्णव ले ही कहें ग्रंथ अस। ग्रंथों में लिखा हुआ है कि वैष्णव ले सकता है इन दिनों, पूर्णिमा को भी, रवि संक्रांति को भी, अमावस को भी वैष्णव ले सकता है ठाकुर जी की सेवा के लिए। लेकिन यदि औषधि के लिए तुलसी लेनी तो फिर ऊपर लिखे दिनों में औषधि के लिए नहीं ले सकते। लेकिन जिन्होंने वैष्णवी दीक्षा ले रखी, कंठीधारी हैं, वो ठाकुर जी की सेवा के लिए पूर्णिमा, रवि संक्रांति, अमावस को ले सकते हैं। आगे कहा कि तुलसी निकट तजे जे देही, यम की त्रास मिले नहीं तेही। तुलसी जी के पास जो शरीर को छोड़ देता है, इसलिए गमला पास रखते हैं मरणासन व्यक्ति के, तो उसको यमदूत नरक नहीं ले जा सकते। शीश मंजरी अंतिम काला, देख भजे यमराज कृपाला। मृत्यु के समय जिसके शीश पर मंजरी, मंजरी किसको बोलते हैं? दो दल सहित जो फूल मंजरी में होता है, बीच में तुलसी में फूल निकलता है कली, तो उसके दो दल सहित उसको तोड़ लो, उसको मंजरी कहते हैं। एक होता है दल, एक होता है मंजरी। तुलसी के पुष्प सहित दो दल सहित उसको मंजरी बोलते हैं। शीश मंजरी अंतिम काला, देख भजे यमराज कराला। यदि यमराज आए हैं उसको लेने के लिए, यमदूत आए हैं लेने के लिए, यदि उसके सर पर कोई मरते समय उसके मंजरी रख दे तुलसी की, तुरंत छोड़ देते हैं उसको, फिर धर्मदूत स्वर्ग ले जाते हैं।
आगे कहा कि मृत्यु काल तुलसी दल भक्षण यम दूतन सो करे सुरक्षण। जो तुलसी मुख में लेता है तो यमदूतों से सुरक्षा हो जाती है मृत्यु काल के समय। तुलसी काष्ठ जे रंधे रसोई, हरि रुचि सो आरोग्य सोई। तुलसी की लकड़ी से यदि कोई रसोई तैयार करता है, वो रसोई ठाकुर जी बड़े प्रेम से ग्रहण करते हैं। तुलसी काष्ठ अगन सो कोई होम करे फल शतगुण हो। यदि कोई तुलसी की लकड़ी से हवन करता है तो उस यज्ञ का फल उसको सौ गुना अधिक प्राप्त होता है। तुलसी जाके चिता जरावे, ताको भवनिधि पार लगावे। अर्थात जब चिता साधारण लकड़ी से चिता बन गई, अब उसमें अग्नि लगानी है, चिता में कैसे लगाएं, तो तुलसी की लकड़ी जला करके तब उसमें चिता में अग्नि लगाएं। तो कहा कि तुलसी काष्ठ अगन सो कोई नहीं, सॉरी, तुलसी जाके चिता जरावे, ताको भवनिधि पार लगावे। आगे तुलसी काष्ठ चिता में जावे, देह संग अपकर्म जरावे। यदि तुलसी काष्ठ चिता में चली गई तो देह के साथ साथ उसके कर्म पाप भी जला देती है। आगे कहा तुलसी काष्ठ अनल सो देही, भस्म होए दे मुक्ति तेही। यदि पूरी चिता ही तुलसी की हो और कोई दूसरी लकड़ी ना हो, तो भस्म होए दे मुक्ति तेही। यदि तुलसी काष्ठ अग्नि से शरीर भस्म हो रहा है तो उसको उसी समय मुक्त कर देती तुलसी जी। तुलसी कर धरी करे प्रतिज्ञा, मिले नरक जे करे अवज्ञा। तुलसी दल को हाथ में लेकर के जो प्रतिज्ञा करता है, यदि उसको तोड़ता है तो नरक में जाता है व्यक्ति। इसलिए तुलसी को हाथ में लेकर झूठी प्रतिज्ञा, झूठा वचन, झूठी सुगंध नहीं खानी चाहिए।